नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मज़े में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है because आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसा स्टॉक बताने जा रहा हूँ जिसने यहाँ पे 75% का डिविडेंड अनाउंस किया है एंड साथ ही साथ में सेम टाइम पे स्टॉक ने यहाँ पे बायबैक भी अनाउंस कर दिया है 20% अप अपने करंट मार्केट प्राइस से। मतलब स्टॉक का जो करंट प्राइस है करंटली 166 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे बायबैक अनाउंस किया है 200 रुपीस पर स्टॉक का एंड इसके साथ डिविडेंड भी अनाउंस किया है 75% पर स्टॉक के हिसाब से। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के अंदर इसी स्टॉक की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बात करेंगे इसके फंडामेंटल्स की, फाइनेंशियल्स की, शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की एंड साथ ही साथ में बताऊंगा इसी डिविडेंड एंड बायबैक को देने की एक्स डेट्स क्या होने वाली है। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इसी स्टॉक के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताता हूं आपको कौन सा स्टॉक जिसने यहाँ पे धमाकेदार डिविडेंड अनाउंस किया 75% का एंड साथ ही साथ में यहाँ पे धमाकेदार बायबैक अनाउंस किया है 20% अप अपने करंट मार्केट प्राइस से। दोस्तों इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इसके कुछ और डिटेल्स के बारे में बता देता हूँ। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं स्टॉक के पास्ट रिटर्न्स की। तो पास्ट वन ईयर के अंदर में स्टॉक ने 74.28% के रिटर्न्स दिए हैं, जो कि एक साल के हिसाब से काफी ज्यादा अच्छे रिटर्न्स हैं। वहीं अगर हम बात करें स्टॉक के करंट प्राइस की तो करंटली 166 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। एंड वहीं अगर हम बात करें स्टॉक की परफॉर्मेंस की तो आप देख सकते हो इसका जो 52 वीक लो है वो सिर्फ 69 रुपीस का है एंड वहीं जो 52 वीक हाई है वो 172.2 रुपीस का है। तो स्टॉक का जो करंट प्राइस है करंटली अपने 52 वीक हाई की तरफ में मूव कर रहा है, जो कि हमें ये बताता है कि जो स्टॉक है अभी एक अपवर्ड ट्रेंड के अंदर में मूव कर रहा है। आइए अब हम लोग बात कर लेते हैं इस कंपनी के कुछ फंडामेंटल्स की। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन की। तो आप देख सकते हो इस कंपनी की जो मार्केट कैप है वो 2492 करोड़ की है। वहीं जो पीई रेशियो है वो काफी ज्यादा अच्छा है, सिर्फ 9.68 का है। पीबी रेशियो 1.39 का, इंडस्ट्री पी 8.79 का है। डेट टू इक्विटी रेशियो भी काफी ज्यादा अच्छा है, सिर्फ 0.48 का है। रिटर्न ऑन इक्विटी आरओई काफी कम है, यहाँ पे एवरेजली 15 टू 20% अच्छी मानी जाती है, बट इस कंपनी की 4.51% की है। ईपीएस यहाँ पे 10.35 का है, डिविडेंड यील्ड 0.90% की है। बुक वैल्यू स्टॉक की 130.74 रुपीस की है, जो कि काफी ज्यादा फेयर इनफ है because stock का करंट प्राइस अपनी बुक वैल्यू के आसपास में ही ट्रेड कर रहा है। एंड स्टॉक की जो फेस वैल्यू है वो यहाँ पे टेन रुपीस की है। ये तो हो गई कंपनी के फंडामेंटल्स की बात। अब आइए बात कर लेते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे रेवेन्यू की 2018 से लेकर 2022 तक के डेटा की। तो 2018 में कंपनी का रेवेन्यू था 1067 करोड़ का, वहीं 2019 में बढ़ के 1787 करोड़ पे आया एंड 2020 में अगेन ये बढ़ करके 1808 करोड़ पे आ गया था। बट 2020 के बाद से लगातार घटता जा रहा है एंड करंट ईयर 2022 के अंदर में 1342 करोड़ पे आ चुका है।
आइए अब हम लोग बात कर लेते हैं इस कंपनी के प्रॉफिट की। तो प्रॉफिट भी एक्जैक्टली रेवेन्यू की तरह ही मूव कर रहा है। 2018 में 69 करोड़ का था एंड 2020 तक ये लगातार बढ़ता गया एंड 2020 के अंदर 149 करोड़ पे आ गया था। बट 2020 के बाद से लगातार घटता चला गया एंड 2022 करंट ईयर के अंदर ये 125 करोड़ पे आ चुका है। तो प्रॉफिट और रेवेन्यू एक तरह से ही काम कर रहे हैं। आइए बात कर लेते हैं कंपनी की नेटवर्थ की। तो नेटवर्थ अगर हम देखें तो लगातार बढ़ती जा रही है 2018 से 2022 तक के डेटा के अंदर में। 2018 में जहां नेटवर्थ सिर्फ 1339 करोड़ की थी, वहीं अभी करंट ईयर 2022 के अंदर में 1791 करोड़ पे आ चुकी है। तो ऑल ओवर फाइनेंशियल्स की बात करूं तो रेवेन्यू और प्रॉफिट 2020 के बाद से लगातार घटते जा रहे हैं, बट जो नेटवर्थ है वो इंक्रीज होती जा रही है, जो कि अच्छी बात है। आइए अब हम लोग बात कर लेते हैं इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे सितंबर 2021 के पैटर्न्स की, देन उसे हम लोग कंपेयर करेंगे सितंबर 2022 से। तो सितंबर 2021 के अंदर में प्रमोटर्स के पास 53.79% की होल्डिंग थी कंपनी में, रिटेल इन्वेस्टर्स के पास 40.34% की होल्डिंग थी, अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के पास में 2.36%, फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के पास में 2.22% एंड बाकी की होल्डिंग जो कि 1.29% की थी वो म्यूचुअल फंड हाउसेस के पास थी। अब आइए इसे कंपेयर कर लेते हैं सितंबर 2022 से। तो जो प्रमोटर्स की करंट होल्डिंग है वो 53.76% की है, अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे 0.03% की सेलिंग करी है यहाँ पे प्रमोटर्स ने। अब आइए बात कर लेते हैं यहाँ पे हम रिटेल इन्वेस्टर्स की। तो इनकी जो करंट होल्डिंग है 42.04% की है एंड पहले यहाँ पे 40.34% की थी, तो अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे 1.8% की परचेजिंग करी है रिटेल इन्वेस्टर्स ने। अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो इनकी होल्डिंग 1.95% पे आ चुकी है, पहले इनकी जो होल्डिंग थी वो 2.36% की थी, तो अप्रॉक्सीमेटली 0.4% की सेलिंग करी है अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस ने। फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो इनकी करंट होल्डिंग 2.25% पे आ चुकी है, पहले 2.22% थी, तो अप्रॉक्सीमेटली 0.03% की परचेजिंग करी है फॉरेन इंस्टीट्यूशंस ने। बाकी की होल्डिंग म्यूचुअल फंड हाउसेस के पास जो थी 1.29% की, वो पूरी उन्होंने सेल कर दी है, पूरा जो उनका अभी कोटा है वो 0% पे आ चुका है। तो म्यूचुअल फंड हाउसेस के पास एज ऑफ नाउ कोई भी स्टेक नहीं है कंपनी के अंदर। तो all over share holding patterns की बात करें तो फेयर इनफ है, यहाँ पे काफ़ी अच्छी अच्छी होल्डर्स हैं, फॉरेन इंस्टीट्यूशंस है, अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस है एंड रिटेल इन्वेस्टर्स के पास कुछ ज़्यादा ही स्टेक है, जो कि आने वाले टाइम में ऑब्वियसली कम होता चला जाएगा जैसे जैसे फॉरेन इंस्टीट्यूशंस यहाँ पे नई एंट्रीज हमें दिखाते रहेंगे। चलिए अब बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की। तो कंपनी का नाम है Welspun enterprises limited and company का जो एनएसई कोड है वो है W E L E N T। And वहीं अगर हम बात करें कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की तो कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया 75% अपनी फेस वैल्यू से, जो कि 7.50 रुपीस का बनता है। मतलब अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो आपको हर एक स्टॉक पे 7.50 रुपीस का यहाँ पे डिविडेंड मिल जाएगा। एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो इलेवेंथ ऑफ january की होने वाली है। एंड वहीं अगर हम बात करें बायबैक की तो कंपनी ने यहाँ पे बायबैक अनाउंस किया टू हंड्रेड रुपीज पर स्टॉक के हिसाब से, जिसका मतलब ये है अप्रॉक्सीमेटली 20% अपने मार्केट प्राइस से ऊपर का बायबैक कंपनी ने अनाउंस किया है।
एंड बायबैक के अंदर में अगर आप एक से अपना एक स्टॉक कंपनी को वापस सेल करते हो तो कंपनी आपको एक स्टॉक के बदले में यहाँ पे टू हंड्रेड रुपीज़ दे देगी। एंड इस बायबैक की जो एक्स डेट है वो अभी तक अपकमिंग में है, तो कंपनी की तरफ से जैसी कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट आता है बायबैक की एक्स डेट को लेके मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। एंड अगर अब आप लोगों को इस डिविडेंड का बेनिफिट चाहिए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि इलेवेंथ ऑफ january से पहले पहले परचेस करना होगा, तो आपको हर एक स्टॉक के ऊपर में सेवन पॉइंट फाइव जीरो रुपीज़ का यहाँ पे डिविडेंड मिल जाएगा। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना ही। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino मीडिया के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.